तो हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे साइन्स के ऐसे अब्जेक्टिव प्रस्णों को जो आपका 15 फरोरी की एकजाम में सीधे सेम टुसेम यही सब प्रस्णे पुछा जाएगा ठीक है कि यही सब प्रस्णे वाइरल प्रस्णे है तो आइए हम इस वीडि बिदुध जनीतर में पावन की चाल कम से कम होनी चाहिए सईधतर जाएगा ऑप्सने यह 15 किलोमीटर प्रतिगाईटा ठीक है सईधतर जाएगा ऑप्सने आए हम अगले प्रस्ण को देखते हैं अगला प्रस्णे कि विदुध चुम्बा के बनाने के लिए प्राय शार्थ के छड़ का उप्योग होता है तो इसका सयूत्त्तर हो जाएगा our तो आईए इसके अगले प्रस्ट को देखते हैं, इसमें आगला प्रस्ट है कि एथिन के एक अडू में दो कार्वन प्रवारों के बीच अबंदो की संख्या कितनी होती है? बताना है कि एथीन के एक कड़ू में यानि कि दो कार्बन पड़माड़ों के बीचे कि आब अंदों की जो संख्या होती है वह कितनी होती है तो इसका सजुत्तर होगा option A दो होती है क्रेट अफस्वने option A हो जाएगा आईए हम इसके अगले प्रसंट को देखते हैं अगला प्रसंट की निम्लिखित में से कौन भूमिगजल का उधारन है इसमें हमें भूमिगजल का उधारन को बताना है क्रेट अफस्वने का option B कुवा सजुत्तर हो जाएगा B कुवा ठीक है तो आईए हम इसके अगले प्रसंट को देखते हैं इसमें आगला प्रसंट है कि मनुष्य की कोशिका में गुर्शुत्रों की संख्या होती है बताना है कि मनुष्य के कोशिका में गुर्शुत्रों की संख्या कितनी होती है तो इसका सयुत्तर हो जाएगा D 46 होती है इसका केट अफसन ओफसंटी हो जाएगा यहाँ पर बहु किजिएगा अगर युग में जोड़ा ना कहें तो 46 पर टिक किजिएगा ठीक है उमीद करता हूं कि आपको यह समझ में आ गया होगा आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं इसमें अगले प्रस्ट है कि हावा या निर्वात में परकास की चाल होती है बताना है कि नि प्रस्ट को याद कर लिजेगा क्योंकि यह समझ आपके एकजाट सीथा पूछा जाएगा ठीक है सेम तू सेम तो आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं तो इसमें आगला प्रस्ट है कि निम्न लिखित में किसका उप्योगे लेंस बनाने के लिए नहीं हो सकता है बताना है कि इन में से हम किसका उप्योगे नहीं कर सकते हैं लेंस को बनाने के लिए क्रेट अप्रस्ट हो जाएगा option D, B और C दोनों को यानि कि हम लकड़ी और मिट्टी का हरगिच उप्योग नहीं कर सकते हैं लेंस को बनाने के लिए उम्मीद करता हूँ कि आपको यह प यहां पर इसके बिप्रित होता है अब लोग इसको भी याद कर लिजेगा अब चैन में क्या होता है ऑप्चैन में होता है ऑक्सीजन का हरास यानि की ऑक्सीजन घड़ता है और हाइड्रोजन का यहां बरता है अब चैन में यहाँ पर आप confused मत हुगिए होईएगा ठीक है तो आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं इसमें अगला प्रस्ट की खड़िया का रसाइनिक सुत्र क्या होता है सई तुर्या का option C, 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 O, 3 यानि calcium carbonate को ही हम लोग कहते हैं खड़िया ठीक है अहार नाल का सबसे लंबा भाग कौन होता है सई तुर्या का option भी छोटी याट सई तर option भी हो जाएगा आप लोगे इस सभी प्रस्टों को एक एक करके जरूर याद कर लिजेगा और साथ ही अगर अभी तक इस वीडियो का आप लाइक नहीं कियो तो वीडियो को लाइक किज किये और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सबस्च्राइब कीजिए क्योंकि यहां से आपे किलास्ते और की और सब्जेक्ट की बहतरीन तरीके से त्यारी कर सकते हैं ठीक है तो आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं इसमें अगले प्रस्ट की रक्त में आईरन की कमी से होने वाला रोग है बताना है कि रक्त में आईरन की कमी जब हो जाती है उससे कौन सा रोग होता है सही तो रहेगा अनेमिया क्रेट अप्सन option सी हो जाएगा ठीक है आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं अगले प्रस्टने की कौन बिदुद का सरोत्तम चालक है बताना है कि इन में से कौन है जो बिदुद का सबसी अच्छा चालक है करेट ऑप्षन ऑप्षन भी हो जाएगा एजी यानि की चान्दी ठीक है एजी किस कर्षन के थोता है वह होता है चान्दी का करेट ऑप्षन ऑप्षन भी हो जाएगा ठीक है आईए हम इसकी अगले प्रस्ट को देखते हैं इसमें आगला प्रस्ण की डाइनेमों में किस परकार की धारा प्राप्त होती है, बताना की डाइनेमों से हमें किस परकार की धारा प्राप्त होती है, क्रेट ओप्षन ओप्षन ही हो जाएगा, ठीक है, आईए हम इसकी अगले प्रस्ण को देखते हैं, आगला प्रस्ण की सि और टीन की मिस धातु को क्या कहते हैं करेट ऑप्षन ही हो जाएगा सोल्डर आप लोग इस सभी प्रस्नों को एक एक करके याद जरूर कर लिजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों को भी साथ में सिर किजिएगा कि उनका भी भला हो सके पंदर तारिक के आने वाले साइंस के एकजाम में ठीक है आईए हम इसके अगले प्रस्न को देखते हैं इसमें आगला प्रस्न है कि कार्बन हाइड्रोजन से सन्योकर बनाता है यानि कि कार्बन हाइड्रोजन से मिल करें कौन सा बनाता है करेट अप्षन हैगा ऑप्षन भी हाइड्रो कार्बन ठीक है करेट तो आईए हम इसके अगले प्रस्ट पर देखते हैं इसमें अगला प्रस्ट की अंडाडू निश्यचित होता है बताना की अंडाडू निश्यचित कहां से होता है। आप लोग इस सभी BBI important objective प्रस्णों को याद जरूर कर लेजिएगा कि यह इस प्रस्ण है आपके exam में same to same सीरे पुछा जाएगा यह मेरा grantee है ठीक है तो आएए हम इसके अगले प्रस्ण को लेखते हैं इसमें आगला प्रस्ण है कि लोहा, nickel और chromium के miss धातु को क्या कहते हैं क्रेक्ट option option D हो जाएगा s-ten place, s-t-leisy Set Option D हो जाएगा, ठीक है आईए हम इसके अगले प्रस्ण को देखते हैं, आगला प्रस्ण है एक सवस्थ आंग की दूर बिंदु होता है, बताना है कि सवस्थ आंग की दूर बिंदु क्या होता है करेक्ट option D हो जाएगा, करेक्ट में पूछा जाता है कि एक सवस्ता की निकट बिंदू क्या होता है तब अगर निकट बिंदू के बारे में पूछे जाएगा तो उसका करेट अप्सन हो जाएगा 25 सेंटीमिटर यानि एक सवस्ता की निकट बिंदू होता है 25 सेंटीमिटर है और दूर बिंदू होता है अनौ इसमें हमारा दूसरा प्रस्ण है कि किसी माध्यम में अपवर्तनाग मुद्ध का मान ऑता हैबाता है तो आभी हम इसके तीसरे नंबर प्रस्ट को देखते हैं इसमें तीसरा नंबर प्रस्ट है कि निमलेखित में से कौन सा बुझा हुआ चुना है बताना है कि इन में से कौन है जो बुझा हुआ चुना का सुत्र होता है तो इसका सयुत्तर क्या हो जाएगा option C हो जाएगा CAO2 यानि कि भूजा हुआ चुना होता है calcium hydroxide सयुत्तर हो जाएगा option C और आप दोग साथ में यह भी याद कर लिजेगा कि जो बीना भूजा हुआ चुना का सुत्र होता है हुआ होता है CAO ठीक है यह होता है बीना भूजा हुआ चुना CAO होता है बीना भूजा हुआ चुना ठीक है आप दोग इसको भी याद कर लिजेगा तो आई हम इसके चौथे नमबर प्रस्ण को देखते हैं इसमें चौथा नमबर प्रस्ण है कि कोई billion नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो इसका पीच मान होगा बताना है कि कोई billion दिया गया है वह नीले लिटमस पत्र को लाल कर दे रहा है तो वह billion का पीच मान क्या होगा तो नीले लिटमस पत्र को लाल करता है वह कौन सा बील होता है वह billion होता है अमले billion होता है तो अमले billion का पीच मान कितना होता है वह होता है 7 से कौम यानि कि इसमें कि सवयूतर क्या हो जाएगा इसका सवयूतर हो जाएगा option A5 ठीक है इसका सवयूतर हो जाएगा option A त्वाइए हम इसके पहुचवे नमबर प्रसन को देखते हैं आप लोग इस सभी प्रसनों को एक एक करके याद कर लिजिएगा ठीक है क्योंकि यह सब प्रसने काफी BBI प्रसन है ठीक है त्वाइए हम इसके पहुचवे नमबर प्रसन को देखते हैं इसमें पहुचवे नमबर प्रसन है कि पौधों में वास्पोत सर्जन किस भाग में होता है बताना है कि पौदों में वासपोत सर्जन किस अंग से होता है तो इसका सरित्र क्या हो जाएगा option C हो जाएगा पत्ता के द्वारा होता है वासपोत सर्जन पौदों में ठीक है इसका सिर्त्र हो जाएगा option C तो आइए हम इसके छड़े नंबर प्रस्न को देखते हैं इसमें छाटा नमर प्रस्ट है कि दो तंत्रिका कोशिक्या के मद्ध खाली अस्थान को कहते हैं बताना है कि दो तंत्रिका कोशिक्या के मद्ध जो खाली अस्थान होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं तो इसका सईतर जाएगा option B snaps कहते हैं ठीक है इसका सईतर क्या हो जाएगा option B हो जाएगा आप लोग अभी तक कि इस चैनल को subscribe नहीं कियो तो चैनल को जरूर subscribe करें केकि इस चैनल पर आप ए class 10 के बैतरिन से बैतरिन तरिके से तयारी कर सकते हैं ठीक है तो आई हम इसके तो नंबर परसन को देखते हैं परतिरोत का SI मातरक होता है बताना है कि परतिरोत का SI मातरक किया होता है तो इसका सजुत्र क्या हो जाएगा option B हो जाएगा ohm ठीक है इसका सजुत्र हो जाएगा option B और साथ में आप लोग याद कर लिजेगा कि जो voltage होता है उसका SI मातरक होता है ohm तो आई हम इसके 90 नमबर प्रस्ण को देखते हैं इसमें 90 नमबर प्रस्ण की बॉक्साइट निमलिखित में से किस धातु कायस्क होता है तो इसका सजुत्र क्या हो जाएगा option C हो जाएगा aluminium ठीक है तो आई हम इसके दास्वे नमबर प्रस्ण को देखते हैं दास्वे नमबर प्रस्ण की कारबोने गुरूप पर्ति कारव कौन है बताना है कि कारबोने अगरूप पर्ति कारव कॉन तो इसका सेत्र क्या हो जाएगा opisशन भी हो जाएगा तो आई हम इसके 11 नमबर प्रस्ट को देखते हैं इसमें प्रस्टने कि सुक्रानू का निर्मार होता है बताना है कि सुक्रानू का निर्मार किस में होता है यानि कि किस अंग में होता है तो इसका स्रिटर क्या हो जाएगा और बिर्शन में ठीक है इसका सृतर क्या हो जाएगा? Option ही हो जाएगा तो आईए हम इसके अगले नमर प्रस्ट को देखते हैं इसमें अगला नमर प्रस्न है की The Origin of Spaces पुस्तक के नाम अप किसने लिखी? बताना है कि जो पुस्तक है The Origin of Spaces यह पुस्तक को کिसने लिखा है? तो इसका सितर क्या हो जाएगा option ही हो जाएगा डार्वीन यानि कि चार्ज डार्वीन ठीक है इसका सितर क्या हो जाएगा option ही हो जाएगा आप लोग इस सभी प्रस्णों को एक एक करके याद कर लिजेगा कि यह सब प्रस्ण काफी ही भी व्याई प्रस्ण है ठीक है तो आई हम इसके अगले नमबर प्रस्ट को देखते हैं इसमें आगला नमबर प्रस्ट ने की घरेलू बीदुत परिपत में उदासी इंतार का रंघ होता है बताना है कि घरेलू जो हम भर में जो तार उप्यों करते है उसमें eles निट्रल तार यानी प्रसण को एक एक करके जरूर याद कर लिएगा तो आई हम इसके अगले नंबर प्रसण को देखते हैं इसमे अगले नंबर प्रसण है कि आवर्च साड़नी में उधर आस्तम है कितनी होती है तो इसका संख्या होती है साथ इसको भी आप लोग याद कर लिजेगा तो आई हमें इसके 16 नमर परसन को देखते हैं इसमें 16 नमर परसन है कि किस clients कि संख्याहर है तो इसका सहतर क्या जैगा or चुर्छ होता है वा होता है एक संख्याहर होता है संख्याहरowym इसे स्थाहर होता है होगई हइं इसके 16 नमर चर्ण आइन इसमें अगला नमर्पर प्रस्थ्न है कि ओजून पुरत पाया जाता है इसका सरी dealt-र क्या हो जाएगा ओप्शन B हो जाएगाAyawmanda के उपरी सत्व में तो आई हम इसके 18 नमर्पर प्रस्थ्न को देखते हैं इसमे 18 नमर परस्ट है की 4 बांद का निर्मार किस प पर्देश में किया गिया है तो इसका सभी तरो हो जाएंगा तो आई हम इसके 19 नमर परस्ट को देखते हैं इसमें हमारा 19 नमर परस्ट की बीदुत फ्यूज भीदुत धारा के किस परभाप कारे करता है तो इसका सही उत्र क्या हो जाएगा उप्सन ही हो जाएगा उसमें परभापों काम करता है ठीक है इसका सही उत्र क्या हो जाएगा उप्सन ही हो जाएगा तो इसका सही उत्र क्या हो जाएगा उप्सन ही हो जाएगा तो इसका सही उत्र क्या हो जाएगा उप्सन ही हो जाएग को एक एक करके याद कर लेजेगा कि यह सब प्रसने काफी वी बी आई प्रसन है ठीक है इसे तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ सिर्क करें तो ठैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो